नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चनल में जिसका नाम है What You Want तो दोस्तों देश बर में करोना के संकट को देखते हुए भारत सरकार ने एक application लाँच किया जिसका नाम है आरोगय सेतू और आप लोगों ने इसके बारे में सुना भी होगा क्योंकि इस application के बारे में खुद PM नरेंदर मोधी जी भी बता चुके हैं कि आप जितनी जल्दी हो सके इस application को install कर लीजी तो आज की वीडियो में आपको इसी application के बारे में बताऊंगा कि आरोगय सेतू application क्या है और ये कैस काम करती है तो चलिए दोस्तो वीडियो को शुरू करते हैं और आपको ये application इंस्टॉल करके बता देते हैं और साथ में आपको मैं इसके बारे में briefly जनकारी दूँआ कि आरोगय सेतू application करने से आप करोना से अपना बचाओ कैसे कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू क इसलिए मुझसे अपडेट करने के लिए कह रहा है तो चलिए मैं अपडेट की उपर क्लिक कर लेता हूं और जैसी मेरा अपडेट हो जाएगा ये application यहाँ पर open हो जाएगी तो चलिए यह यह मेरा update हो चुका इसको कर लेता हूं open उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अ आशा में आपसे कई तरह कि यहाँ पर सवाल और सुझाव आपको दिये जाएंगे और कुछ सवाल आपसे पूछे जाएंगे दोस्तों मैं यहाँ पर यह बता दो कि यह application काम कैसे करती है दोस्तों जब आप इस application को enable कर लेंगे तो आपके नजदीक में या आप जिस किसी भ application के माध्यम से आपको alert कर दिया जाएगा कि आपके नजदीक में Corona positive व्यक्ति है आप थोड़ा दूरी बना के रिखे यह इस application का मुख उदेश है साथ ही आपको यहाँ पर खुद को जो है चेक करने का भी option मिल जाएगा कि क्या आपके अंदर Corona के कोई लच्छन है या नहीं तो दोस्तों यहाँ पर आपने Bluetooth और location sharing को activate कर देना इसकी permission देनी है इस application क्योंकि यह आपका Bluetooth और आपका data यूज कर सके तो हमने जितने भी permission है इसको यहाँ पर allow कर देनी है तो allow करने के बाद आपसे आपका mobile number मांगा जाएगा आपने यहाँ पर अपना mobile number जो है वो mention कर देन तो चलिए यहाँ पर OTP आ चुका है और इसने आटो verify कर भी लिया है तो दोस्तों अभी application यूज के लिए तैयारत यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा आपके बारे में कि आप पूर्श है महिला है या अन है तो यहाँ पर आपका पूरा नाम पूछा जाएगा तो चलिए पूछा जाएगा आपका occupation पूछा जाएगा तो आपने कुछ भी यहाँ पर लिख देना आप चाहिए अगर इंजिनियर है स्टूडन है जो भी है तो आपनी वह यहाँ पर लिखना है तो इसके बाद यहाँ पर लिखा हुए कि 30 दिनों में अगर आप किसी अन्नी कंट्री कि और सब्सक्राइब इसकारी की इधाल तो और अपने पर यहाँ पर जानकारी दे सकते हैं अगर आपको लग अलग तरह के क्शितर में अ को आप से सवाल पूछे जाएंगे तो आपने सभी सवालों का जभाब यहां पर डेते रहना है और जैसे जैसे आप जबाब देते जाएंगे आपको यहां पर अलग अलग जो नए ने क्वेस्टेंस हैं वो कंप्यूटराइज बेस में आपके सामने आते रहेंगे तो यहां पर दोस्तों इस एप्लिकेशन की खास बात यह है कि यह आपको अलर्ट करता है सबसे बुख उदेश इसका यही रहेगा कि यह आप आपको अलर्ट करता है और यह जो प्रोसेस है यह वन टाइम प्रोसेस है आपकी हल्थ को चक करने के लिए अगर आपको खासी बुखार है तो वह आपसे यहां पर पूछ़ए दाएगा आपने वह भी यहां पर मैंशन कर देना है कि क्या आपको बुखार के लच्छन देख लास्ट में नोटिफेकिशन आजाएगा कि आप कितने सेफ हैं या कितने रिस्क में हैं यह आपकी रिस्क की परसेंटेज को कैलकुलेट करके आपको बता देगा यहाँ पर तो दोस्तो फर्स टाइमें आपको सिर्फ इतना सा ही सर्वे करना है और अगर आपके अंदर लच्छन दुबारा से दिखते हैं तो यहाँ पर आप टेस्ट अगिन का यह आपके अपड़ेशन की सबसे बड़ी खास बात है और दूसरा कि यह आपको अलर्ट करता है अगर अप्लिकेशन को इंस्टॉल ना किया हो तो इंस्टॉल कर लिजिए अगर आपने खुद इंस्टॉल कर लिया तो अपने दोस्तों के साथ भी इस अप्लिकेशन को शेर कीजिए अपनी फैमिली के साथ भी शेर कीजिए और सेफ रहिए